हेलो, वेलकम बाक चुमा चैनल, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग संस्क्रीन के उपर विडियो बना रहे हैं तो ये उसी सीरीज का थर्ड और आखरी विडियो है पहले पार्ट में हमने बात की थी कि UV rays क्या होती है, कितने तरह की होती है और वो किस तरह से हमारे स्किन को डैमेश करती है दूसरे पार्ट में हमने बात की थी कि UV rays से बचने के लिए हम संस्क्रीन लगाते हैं तो संस्क्रीन क्या होती है, वो कितने तरह की होती है और आज के वीडियो में हम बात करेंगे संस्क्रीन के उपर जो लेबिलिंग होती है, उनका क्या मतलब होता है लेबिलिंग मतलब संस्क्रीन के डिबे पर लिखा रहता है PA+, SPF, ये क्या होता है, ये संस्क्रीन की रेटिंग होती है क्या मतलब होता है इन ग्रेटिंग का आज के वीडियो में हम यहीं जानेंगे और साथ ही साथ यह जानेंगे कि कैसे अपने लिए एक अच्छी संस्क्रीन हम चुनें तो चलिए शुरू करते हैं अपना विडियो, जब भी आप sunscreen खरीते हैं तो आपने उसके उपर देखा होगा कि उस पे बहुत सारी words लिखे रहते हैं जैसे SPF, PA, PA पे बहुत सारी plus के sign बने रहते हैं जैसे PA plus, PA double plus, PA triple plus, मतलब PA plus plus, तो क्या होता है इनका मतलब चलिए जानते ह PA rating क्या होता है, PA rating Japan में 1996 में develop होई थी, PA rating UVA protection को score करने के लिए बना है, मतलब ये हमें बताती है कि कोई भी sunscreen UVA rays यानि ultraviolet A rays से कितना हमारे skin को protect करती है ये rating PPD method से adopt की गई है, PPD मतलब persistent pigment darkening, PPD एक ऐसा test होता है जिसमें UVA radiation से ये पता लगाए जाता है कि कितनी देर में हमारी skin burn या tan हो जाती है अगर किसी sunscreen का PPD 2-4 के बीच में है तो उसे PA plus की rating मिलती है अगर PPD 4-8 के बीच में है तो उसे PA plus plus की rating मिलती है अगर PPD 8-16 के बीच में है तो उसे PA triple plus की rating मिलती है और अगर PPD rating 16 से जादा है तो उसे PA plus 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 यानि PA four time plus की rating मिलती है PA plus मतलब some UVA protection, PA double plus मतलब moderate UVA protection, PA triple plus मतलब high UVA protection और PA four time plus मतलब होता है extremely high UVA protection अब हम समझते है SPF क्या होता है SPF को हम कहते है sun protection factor यह हमें बताता है कोई भी sunscreen UVB rate से हमें कितने time तक protect करती है SPF rating का मतलब है कि कोई भी sunscreen UVB यानि ultra violet B race से हमारे skin को damage होने या tan होने से कितना समय तक protect करती है example अगर आप अपने skin पर SPF 30 cream लगाते हैं तो वो क्या करेगी वो आपकी skin को 30 time longer UVB rate से protect करेगी compare उस skin से जिस skin पर SPF 30 नहीं लगाए गया है मतलब कि जिस skin पर SPF 30 नहीं लगाया गया है वो skin तो जल्री बर्म होगी compare उस skin के जिस पर SPF 30 लगाया गया है अब यह समस्य है कि SPF में जो numbering होती है जैसे कि 15, 30, 50 इनका क्या मतलब होता है SPF 15 यह 93% तक UVB rate से हमारी skin को protect करती है SPF 15 हम तब यूज करते हैं अगर हम जादा बाहर नहीं जा रहे हैं घर के ही अंदर है या बहुत कम sun exposure होगा तब हम SPF 15 यूज कर सकते हैं SPF 30 यह cream 97% तक हमारे skin को UVB rate से बचाती है अगर हमारा sun exposure जादा है और हम थोड़ा लंबे समय के लिए sun में रहेंगे या अपने घर से बाहर रहेंगे तब हम SPF 30 cream का यूज कर सकते हैं SPF 50, SPF 50 98% तक हमें protect करती है अगर हमारा sun exposure बहुत जादा है माली जी हम बीच पे जा रहे हैं तब हम इस rating की cream को use कर सकते हैं यहाँ पर एक बार बहुत अच्छे से आपको समझ लेनी चाहिए कि rating कोई भी हो चाहे PA rating हो या SPF हो या PA plus हो PA double plus हो PA triple plus हो SPF 15, 30, 70 या जो भी rating हो कोई भी rating आपको exact time नहीं बता सकती कि इतने समय के लिए ये sunscreen sun damage पे आपके skin को protect करेगी सारा काम अंदाजें पे रहता है इसलिए कहा जाता है कि हर दो गंटे बाद हमें sunscreen को reapply करना चाहिए rating से हमें बस थोड़ा बहुत अंदाजा लग जाता है कि कि कितना हमारा sun exposure है उस हिसाब से हम अपनी sunscreen चूज कर लें और दूसरा important point यह है कि कोई भी sunscreen चाहे वो किसी भी रेटिंग की हो 100% वो protection नहीं देती है और लास्ट आइत वर्ड आपने और पढ़ा होगा board spectrum अगर आपकी sunscreen पे board spectrum word लिखा हुआ है इसका मतलब आपकी जो sunscreen है वो दोनों rays UVA और UVB दोनों ही rays से आपको protect करेगी जनरी जो sunscreen होती है वो दोनों रेटिंग के साथ आती है PA और SPF मतलब आपकी sunscreen PA rating की है यानि वो ये बता रही है कि UVA से आपका कितना protection होगा और SPF rating का मतलब है UVB से आपका कितना protection होगा तो किस तरह का आपका sun exposure है मतलब कितना समय आप sun में रहने वाले है उस हिसाब से आप अपने लिए sunscreen को चूज कर सकते हैं ये था sunscreen के बारे में full detail I hope आपको ये series यानि part 1, part 2, part 3 जो sunscreen के ऊपर वीडियो बनाए है वो पसंद आये होगे अगर आपको पसंद आये तो please मुझे like करिए, subscribe करिए और इसी औरों को भी share करिए तो आज की वीडियो में इतने ही मिलते हैं, next वीडियो में तब तक के लिए, bye bye